कुछ दिनों से एक ऐसी खबर ने तुल पकड़ा था जिसने प्रभास फैंस को जोर का छटका दे दिया था इसमें बोला गया कि सालार 2 को ग्रहन लग चुका है प्रशांत नील प्रभास की सालार के दूसरे पार्ट में इंट्रस्टेर नहीं है ये भी बोला कया कि ये फिल्म अब कब तक वने की कुछ कहा नहीं जा सकता वेल इन सब ही खबरों पर पानी फेरते हुए सालार 2 इस बैक ऑन ट्रैक जीहां सालार पार्टू की शूटिंग को लेकर अब एक नए अपडेट आया है के जीये फेम डारेक्टर नील प्रशांत इस फिल्म को डारेक्ट कर रही हैं और मुवी की शूटिंग बहुत ही जल शुरू होने वाली है जीहां सालार पार 2 की शूटिंग से आए नए अपडेट की माने तो कहा जा रहा है कि फिल्म की शूटिंग मई के अंत में शुरू होने वाली है सालार टू को दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी रामोजी फिल्म सिटी में दस दिनों का शूटिंग शेडियोल टैग किया गया है और इसे यही पर फिल्म आय जाएगा मीडिय रिपोर्ट की मताबिक पहले भाग के फीडबैक के आधार पर सीक्वल की स्क्रिप्ट को तयार किया गया है बताया जा रहा है कि निर्माता इसके आउटपुट से सेटिसफाइड है इससे रिपोर्ट की माने तो फिल्म को दिसमबर 2015 तक रिलीस करने की तयारी भी की जा रही है बतादे कि बीती 22 दिसमबर को सालार पार्ट वन सीसफाइर रिलीस हुई थी जिसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ओफिस पर कमाई के उचे जंडे गार दिये थे अब सालार पार्ट टू से भी मेकर्स वाक्स ओफिस पर वही दिखास दोराना चाहते हैं बतादे कि सालार ने एक पार फिर प्रभास की गाड़ी पट्री पर ला दी है इससे पहले प्रभास राधे शाम और आदी पुरुष जैसी फलॉफ फिल्में दे चुके हैं वहीं बात करें प्रभास की फिल्म कल की 2898 AD की तो ये आने वाली 27 जून को रिलीस होने जा रही है इससे पहले फिल्म 9 माई को रिलीस होने वाली थी हाल ही मेकर्स ने फिल्म की नई रिलीस डेट का ऐलान किया है बात करे अगर फिल्म कल की 2898 AD की तो प्रभास के साथ साथ बॉलिवूड स्टार्स, अमिताब बच्चों, दिपिका बदगोण और दिशा पाथनी भी फिल्म में नजर आने वाले हैं वहीं कमल हसन फिल्म में विलन के रोल में दिखेंगे फिल्म को नाग अश्विन ने डिरेक्ट किया है जो फिल्म महानते के लिए जाने जाते हैं आप प्रभास की किस फिल्म को लेकर सबसे जादा एक्साइटेट हैं कमेंट बॉक्स में बताना हमें ये बिल्कुल भी ना उपनेगेगा